Hello dosto, स्वागत है आपका हमारे channel career update by engineer में। मैं हूं रंजन राज और आज हम लोग कर रहे हैं fitter theory का नया चैप्टर शुरू। चैप्टर का नाम हमारे क्या है? चैप्टर का नाम है हमारे धातु चादर कार्य यानी कि Sheet Metal Work। जैसा कि पिछले लेक्चर में हम लोगों ने चैप्टर नंबर ग्यारह यानी कि जो स्क्रू थ्रेड था उसको हम लोगों ने ख़त्म कर लिया था। बहुत ही अच्छे से पढ़ाया है, बहुत ही मेहनत करके पढ़ाया है। तो अगर आपने वो वीडियोज़ नहीं देखी तो जाके देखिएगा, आपको ज़रूर ही लाभ मिलेगा अगर आप fitter से जुड़े किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हो। साथ ही जो प्रीवियस लेक्चर्स अगर आप देखना चाहते हैं तो आपको एक प्लेलिस्ट मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में fitter theory full course के नाम से। तो अगर आप पुराने लेक्चर्स देखना चाहें, यानी कि टोटल अभी तक हमारे अट्ठाईस लेक्चर हो चुके हैं, ये हमारा उनतीसवां लेक्चर है। तो अगर आप प्रीवियस लेक्चर जाके देखना चाहें तो आप देख सकते हैं। साथ ही आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक टेलीग्राम ग्रुप का लिंक भी मिल जाएगा। टेलीग्राम ग्रुप का नाम है हमारे fitter टेक। तो उस ग्रुप को आप ज्वाइन कर लें तो वहाँ पे पीडीएफ के फॉर्म में जो भी मटेरियल होता है वो मैं आपको प्रोवाइड करा देता हूँ। साथ ही वहाँ पे क्विज भी होता है बीच बीच में fitter के क्वेश्चंस का, तो आप क्विज में पार्टिसिपेट कर सकते हैं और देख सकते हैं कि आपके कितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं, कितने गलत हो रहे हैं, कितने कम समय में आप प्रश्नों को कर पा रहे हैं। तो वहाँ से आपको तैयारी अच्छे से करने का मौका मिलेगा। अब देखिए, आइए हम लोग सीधा आते हैं अपने चैप्टर पर, Sheet Metal Work। अब देखिए Sheet Metal Work की मैं बात करूं, ठीक है, अगर मैं Sheet Metal Work की बात करूं तो इसको तीन भागों में बांटते हैं Sheet Metal Work को। ये देखिए, ये कोई किताबी किताब का जो है क्लासिफिकेशन नहीं है, ये मेरा खुद का क्लासिफिकेशन है प्रश्नों के आधार पर कि अगर कोई चैप्टर है, क्योंकि मैं जो भी आपको चैप्टर पढ़ाता हूँ उसमें क्लासिफिकेशन करता हूँ प्रश्नों के आधार पर, वो मेरा खुद का क्लासिफिकेशन रहता है कि किस चैप्टर में कहाँ से ज़्यादा प्रश्न बनते हैं, वही टॉपिक हम लोग सबसे ज़्यादा कवर करने की कोशिश करते हैं। जहाँ से नहीं भी प्रश्न बनते हैं उसको भी हम लोग थोड़ा बहुत देखते हैं। तो अब देखिए शीट मेटल को तीन भागों में बांटेंगे तो सबसे पहले आता है बेस, यानी कि शीट मेटल का जो बेसिक चीज़ें हैं उसको हम लोग के बारे में पढ़ना है। शीट मेटल की बेसिक चीज़ों के बारे में जैसे क्या है, टाइप ऑफ शीट्स, ठीक है, टाइप ऑफ शीट्स, ठीक है, यानी कि शीट कितने प्रकार की होती है। अब यहाँ पे टूल कौन कौन सा उपयोग होता है, ठीक है, यानी कि अगर हम कोई शीट मेटल कार्य करते हैं तो उसमें कौन कौन से टूल का प्रयोग करते हैं। टूल की अगर हम लोग बात कर लें तो क्या कर लें, मैलेट हो गया, स्निप हो गया, ये जैसे अभी मैंने फिगर बनाया हुआ, अभी हम लोग सभी चीज़ों को डिस्कस करेंगे। स्निप हो गया, टेंकी हो गई जिसको हिंदी इंग्लिश में क्या बोलते हैं, स्टेक्स बोलते हैं। तो इन चीज़ों को हम लोग डिस्कस करेंगे। यानी कि बेस की बात कर रहा हूँ मैं कि जहाँ से प्रश्न बनता है, स्निप से प्रश्न बनता है तो हम लोग डिस्कस करेंगे, मैलेट से प्रश्न बनता है डिस्कस करेंगे। सभी चीज़ों को आप ध्यान से समझिए।
इसके बाद तीसरा प्रश्न कहाँ से बनता है, ज्वाइंट, यानी कि जो सीट मेटल ज्वाइंट है, जो ये मैंने फिगर बना रखे हैं, यहाँ से प्रश्न बनता है, तो इसको हम लोग डिस्कस करेंगे। और चौथा इसमें मैं आपको लिखाऊंगा कुछ महत्वपूर्ण नोट्स, यानी कि जैसे इक्का दुक्का प्रश्न किसी टॉपिक, पूरा टॉपिक हमको नहीं पढ़ना पड़े, एक ही प्रश्न उससे पूछता है, एक ही प्रश्न पूछा गया है अभी तक, तो वो बस हम लोग क्या कर लेंगे, उसको उस प्रश्न को नोट के माध्यम से लिख लेंगे, तो हमारा पूरा चैप्टर क्लियर हो जाएगा। तो ये था हमारा सीट मेटल का पहला भाग, सीट मेटल का पहला भाग बेसिक में जो आज हम लोग पढ़ने वाले हैं। अब इसमें क्या होता है, रिविटिंग, ठीक है। अगर आप बात करें तो रिविटिंग जो प्रक्रिया होती है वो किस पे की जाती है भैया, वो सीट मेटल पे ही की जाती है। क्योंकि आप बाल्टी देखें, कोई बाल्टी देखें, कोई भी देखें, बक्सा देखें, संदूक देखें, तो जो सीट को जोड़ा जाता है उसके लिए दो यूज हम लोग कर सकते हैं। कौन कौन सा, पहला रिविटिंग है, दूसरा क्या हो गया, सोल्डरिंग एंड ब्रेजिंग, ठीक है। दूसरा क्या हो गया, सोल्डरिंग एंड ब्रेजिंग। ये सभी, ये दोनों क्या है, सीटों को जोड़ने की प्रक्रिया है। यानी कि मोटी मोटी प्लेट तो हम लोग जोड़ेंगे नहीं, सीट को ही जोड़ेंगे ना इस प्रोसेस के द्वारा, रिविटिंग के द्वारा और सोल्डरिंग एंड ब्रेजिंग के द्वारा। तो अगर आप पहला लेक्चर मेरा उठा के देखेंगे जहां पे मैंने सिलेबस डिस्कशन किया है, 28 चैप्टर मैंने आपको उस जो पूरा सिलेबस है उसमें बताए हैं। तो क्या उस चैप्टर, उस जो हमारे मेरे 28 चैप्टर हैं उसमें आपको रिविटिंग और सोल्डरिंग एंड ब्रेजिंग का चैप्टर अलग से नहीं मिलेगा, ठीक है। क्योंकि ये किसके भाग हैं, जो अगर रिविटिंग और सोल्डरिंग की बात करें तो ये सीट मेटल के ही चैप्टर के अंतर्गत आते हैं, लेकिन इन ये जो चैप्टर हैं, यानी कि ये रिविटिंग और जो सोल्डरिंग का चैप्टर है, सोल्डरिंग एंड ब्रेजिंग का, ये दोनों चैप्टर बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो हम लोग क्या करेंगे, आज के लेक्चर में जो बेसिक चीज़ें होती हैं उसको डिस्कस करेंगे सोल्ड ये सीट मेटल से, जहां से हमारे प्रश्न बनते हैं। और इसके बाद जो हमारा नेक्स्ट लेक्चर रहेगा वो रिविटिंग रहेगा या सोल्डरिंग ब्रेजिंग रहेगा। तो ये एक एक लेक्चर हम लोग, यानी कि आप मान के चलिए कि पहला लेक्चर आज हम लोग कर रहे हैं बेस का, फिर रिविटिंग पढ़ेंगे एक लेक्चर में, फिर सोल्डरिंग और ब्रेजिंग पढ़ेंगे एक लेक्चर में, तो हमारा ये जो सीट मेटल का चैप्टर है खत्म हो जाएगा, क्योंकि हमारा ये fitter theory का फुल कोर्स है। तो इसमें मैं कोई चीज़ें अपने तरफ से छोड़ने का प्रयास नहीं कर रहा हूँ, जो भी चीज़ें इंपॉर्टेंट है उसको आपको पढ़ाया जा रहा है। तो आइए सबसे पहले बेस में हम लोग क्या देखेंगे, टाइप ऑफ सीट, कितने तरह की सीट उपयोग होती है उसके बारे में हम लोग देखेंगे। और उसके बाद हम लोग देखेंगे कौन-कौन से टूल उपयोग होते हैं, स्निप से क्या प्रश्न बनता है, मैलेट से क्या प्रश्न बनता है, टेक से क्या प्रश्न बनता है, स्टेक्स जो होती हैं तरह तरह की। तो आइए देखते हैं सबसे पहले टाइप्स ऑफ सीट, और फिर ज्वाइंट से बहुत ज़्यादा प्रश्न बनते हैं, और लास्ट में मैं आपको नोट्स लिखाऊंगा जहां से आपके बहुत ही ज़्यादा प्रश्न बन जाएंगे, ठीक है। परेशान होने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, सभी चीज़ों को आराम से पढ़िए। हेडिंग डाल लीजिए टाइप ऑफ सीट्स।
पहला आप लिखिए काली लौह चादरें, ठीक है, यानी कि ब्लैक आयरन सीट, ठीक है। अब देखिए सीट से आपको दो तीन चीजें जो मैं बता रहा हूं वही याद रखनी है, जहां से प्रश्न बनता है। बहुत ज़्यादा अगर आप सोचेंगे कि हाँ मैं ब्लैक सीट के बारे में पूरा खोल के पढ़ डालूं किसी किताब से तो कोई मतलब निकलेगा नहीं। अब जो पहला प्रश्न बनता है कि जो काली लौह चादरें होती हैं वो किसकी बनी होती हैं, ठीक है, आपको पता है काली लौह, यहाँ से लौह जो है स्पष्ट हो गया, लेकिन कौन सा लौह भैया, कास्ट आयरन, पिटवा लोहा, पिग आयरन, किसकी बनी होती है काली चादरें? तो ये बनी होती है पिटवा लोहा की, पिटवा लोहा, ठीक है, यानी कि रोट आयरन। अब जो अगला प्रश्न आता है वो आता है यूज का, कि इनका उपयोग जो है कहाँ पे किया जाता है। तो उपयोग में लिखिए स्टोव, स्टोव, पाइप तथा टंकियों के निर्माण में, जो लोहे की टंकी बनती है, ठीक है, स्टोव बनता है, पाइप बनती है, वो किसकी बनाई जाती है मैक्सिमम, ये काली जो है लौह चादरों की बनाई जाती है। तो आप स्टोव आपने देखा होगा, तो उसका देखेंगे तो जो आयरन रहता है उसके ऊपर पेंटिंग रहती है, उसके ऊपर अगर आप पेंट हटा के देखेंगे या कुछ दिन बाद पेंट स्वतः हट जाता है तो आपके, आपको अंदर जो सीट दिखेगी वो कैसी रहती है, वो काली लौह चादरें रहती हैं, ठीक है। तो इनका ये जो वो है क्या बोलते हैं ड्राबैक यही है, यानी कि इनका नुकसान यही है कि अगर आप इस पर किसी भी यानी कि कोटिंग नहीं करेंगे, सुरक्षा युक्त तो परत नहीं चढ़ाएंगे, तो इनका जो संक्षारण है वो बहुत तेज होता है। दूसरा लिखिए G I sheet, G I sheet, G I sheet क्या होती हैं, ये काली लौह चादरें ही होती हैं। अब काली लौह चादरें ही मैंने कह दिया, यानी कि इसका मतलब आपको समझ जाना है कि ये पिटवा लोहा ही होता है। बस इस पर क्या कर देते हैं, इस पर जिंक की या कहीं कहीं बुक में आप लिखिएगा जस्ता की परत चढ़ा देते हैं, परत चढ़ा देते हैं, ठीक है। जी आई सीट ये हो गई। अब अगला प्रश्न जी आई सीट से ये बनता है कि ये इंपॉर्टेंट प्रश्न है, एग्जाम में पूछा गया है, जी आई जो सीट है कैसे बनाया जाता है, ठीक है। तो जाहिर सी बात है भैया पिटवा लोहा है, तो पिटवा लोहा की मैंने आपको एक प्रॉपर्टी बताई है। जब मैंने वहाँ पे धातुओं के गुण आपको पढ़ाया था, भौतिक गुण, रासायनिक गुण और यांत्रिक गुण, तो वहाँ पे मैंने आपको पिटवा लोहा की एक प्रॉपर्टी बताई थी कि ये क्या होता है, ये आघात वर्ध्य होता है। आघात वर्ध्य मतलब मैलेबल, ये क्या होता है, मैलेबल होता है।
ठीक है, अब देखिए तो जीआई सीट से प्रश्न पूछता है कि इन्हें कैसे बनाया जाता है, यानी कि जीआई सीट को कैसे बनाया जाता है। प्रश्न है जीआई सीट को कैसे बनाया जाता है, तो इन्हें ठंडी अवस्था में यानी कि कोल्ड अवस्था में रोलिंग द्वारा बनाया जाता है, रोलिंग द्वारा बनाया जाता है। ठीक है, रोलिंग क्या है, एक रोल इधर रहेगा, एक रोल इधर रहेगा, इसके बीच में हम लोग मोटी प्लेट डालेंगे तो क्या हो जाएगी, सीट के फॉर्म में पतली होकर परिवर्तित हो जाएगी। यूज आपको पता ही है सभी मैक्सिमम सभी चीज़ों में, जैसे पाइप बनाना है, संदूक बनाना है, कोई भी एक जनरल पर्पज की चीज़ है तो उसमें हमारा किसका जीआई सीट का उपयोग किया जाता है। तो अगला लिखिए एल्यूमिनियम सीट। ये नॉर्मल चीज़ें हैं, कोई कुछ में कुछ खास नहीं है। Aluminium and aluminium alloy sheet, ठीक है, तो इनका भी वही उपयोग है, हल्के सामान बनाने में, वायुयान में इनका उपयोग किया जाता है। ठीक है, चौथा लिखिए कॉपर सीट। ठीक है, कॉपर सीट का उपयोग कहाँ पे किया जाता है, साइंटिफिक, साइंटिफिक इंस्ट्रूमेंट, साइंटिफिक यानी कि जो हमारे टूल होते हैं उनको बनाने में, विद्युत, विद्युत में यानी कि विद्युत जो अगर विद्युत का कोई सामान है, इलेक्ट्रिकल का सामान है तो उसको बनाने में इनका उपयोग किया जाता है। तो ऐसे ही हमारी जो सीट्स होती हैं वो होती हैं। इसी तरह आप लिख लीजिए ब्रास सीट हो गई पाँचवें नंबर पे, ब्रास हो गई, ठीक है, छठवें नंबर पे tin coated, tin coated sheet हो गई, और सातवें नंबर पे स्टेनलेस स्टील की सीट हो गई। तो इतनी तरह की क्या होती हैं, इतनी तरह की सीट्स होती हैं जो हम लोग क्या करते हैं बेसिकली सीट मेटल में उपयोग करते हैं। आइए अब हम लोग बढ़ते हैं टूल की तरफ। ठीक है, हम लोग टूल की तरफ बढ़ेंगे और देखिए बेसिक आप जानते रहेंगे ना तो आपको मज़ा आएगा आगे चीज़ें पढ़ने में। ठीक है, अगर मैं डायरेक्ट रिविटिंग पढ़ाने लगूँ, डायरेक्ट सोल्डरिंग पढ़ाने लगूँ, फिर वो बात नहीं आती, उसको पढ़ाने में भी वो बात नहीं आती, पढ़ने में भी वो बात नहीं आती। एक सीक्वेंस जब रहता है ना, एक बेसिक चीज़ रहती तो पढ़ने का एक अलग ही तरीका हो जाता है। टूल में देखिए सबसे पहला क्या है, मैलेट है, सिंपल है। एक लकड़ी का मैलेट हमारा होता है जो बेसिकली आप लोगों ने अगर प्रैक्टिकल किया होगा सीट मेटल का तो वहाँ पे हम लोग यूज करते हैं। कुछ इस तरह का मैलेट होता है, ठीक है, लकड़ी का बना होता है और भी मटेरियल का बना होता है, और कहाँ पे किस मटेरियल का उपयोग किया जाता है अभी मैं आपको नोट के माध्यम से लिखाऊंगा। अगला देखिए जो दूसरा क्या होता है वो होता है स्निप। इसे हम लोग हिंदी में क्या बोलते हैं, कांती। इसे हिंदी में हम लोग क्या बोलते हैं, हिंदी में इसे हम लोग बोलते हैं कांती, जिसका फिगर मैंने पहले ही बनाया हुआ है। अब देखिए यहाँ से जो प्रश्न पूछता है वो हमको याद रखना है।
अगर बात करें इसका जो कटर होता है, यानी कि जो ब्लेड होता है, उसकी जो चौड़ाई होती है कितनी होती है, पचहत्तर एम एम। अगर आपसे कभी डायमेंशन पूछ ले। यहाँ से बात करें अगर हैंडल की लंबाई की, तो हैंडल कितना लंबा रखा जाता है, तीन सौ एम एम, ठीक है। और इसकी जो ब्लेड की ये वाली जो चौड़ाई होती है ये कितनी होती है, ये होती है फिफ्टी एम एम, ठीक है। ये आप कितना बताएंगे कि ये कितनी होती है, ये होती है फिफ्टी एम एम। अब देखिए जो प्रश्न आपसे बनता है, मैं इसको इरेज ही कर देता हूँ, ठीक है। प्रश्न आपसे बनता है वो कहाँ से बनता है, तो यहाँ पे आप लिखिए स्निप लिखिए, और यहाँ पे ऐसे बस स्टार लगा के जो सब पॉइंट मैं लिखा रहा हूँ, जो पॉइंट मैं लिखता जा रहा हूँ उसको आप लिखते जाइए। तो पहला पॉइंट सबसे बनता है कि कटिंग एज एंगल, ठीक है, कटिंग एज एंगल कितना होता है, ठीक है। अब देखिए भैया, कोई भी अगर काटने वाला हमारा औजार रहेगा तो उसमें क्या रहेगा, कुछ ना कुछ कटिंग एज एंगल रहेगा। अब अगला प्रश्न ये भी पूछता है कि किसी जो हमारा कटाई करना, ध्यान से सुनिए, जो भी मैं बोल रहा हूँ ध्यान से सुनिए, किसी भी जो कटाई करने वाला औजार है उसमें जो कर्तन कोण हम लोग क्यों रखते हैं, यानी कि अगर कटिंग एज ये मैंने बनाई हुई है, ये जो स्निप है इसकी कटिंग एज बनाई हुई है, तो ये किसी कोण पर बनाई जाती है, यानी कि जो कटिंग एज है उसमें को-, कोई एक ऐसा कोण रखा जाता है, वो क्यों रखा जाता है? तो कटिंग के दौरान जो टूल पर बल लगे, यानी कि कटिंग फोर्स लगे, उसको कम करने के लिए, अभी मैं नोट के माध्यम से लिखा भी दूंगा लेकिन आप बात को समझिए, जो भी यहाँ पे कटिंग एज में कर्तन कोण दिया जाता है वो क्यों दिया जाता है, तो जो कर्तन औजार पर जो बल लगे, उसकी जो, अ, एज पर जो बल लगे उसको कम करने के लिए, कटिंग फोर्स को कम करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, इसमें कोई ना कोई कोण देते हैं। तो ये कोण आपसे पूछ लेता है कि भैया जो कितना कोण हम लोग यहाँ पे देते हैं, तो कोण आपका ये जो होता है ये होता है सत्तर से पचहत्तर डिग्री। तो सबसे पहला प्रश्न आपको ये याद रखना, पहला जो पॉइंट है ये आपको याद रखना है कि स्निप का जो कटिंग एज का एंगल होता है कितना होता है, सत्तर से पचहत्तर डिग्री। अब दूसरा प्रश्न क्या पूछ लेता है, दूसरा प्रश्न पूछ लेता है इसका मटेरियल, कि ये किस पदार्थ की बनी होती है, यानी कि जो स्निप होती है वो किस पदार्थ की बनी होती है, तो ये कार्बन स्टील की बनी होती है। कार्बन स्टील आपको दिया रहे या कार्बन टूल स्टील। अब भैया देखो यहाँ से भी प्रश्न बनता है, सभी चीज़ें मैंने पढ़ाई हुई है, जिन लोगों ने एक प्रॉपर लेक्चर देखा हुआ है उनको सभी चीज़ें पता है। कार्बन टूल स्टील हम लोग किसको बोलते हैं? जिसमें जिस कार्बन में कार्बन की मात्रा 0.8% से अधिक हो जाती है उसको हम लोग बोलते हैं carbon tool steel. High carbon steel किसको बोलते हैं? हाई कार्बन स्टील भी लगभग उसी को बोलते हैं, लेकिन एक अलग टर्म भी उपयोग किया जाता है कि मतलब कार्बन टूल स्टील का स्पेशली क्या है, कार्बन जो टूल बनाने के लिए उसका उपयोग किया जाता है। और इसमें क्या होती है, इसमें जो कार्बन की मात्रा होगी वो हमेशा 0.8% से अधिक होगी। अब स्टील की बात करें तो स्टील में कार्बन की मात्रा 0.1 से 2% तक होती है। तो जिस स्टील में कार्बन की मात्रा 0.8% से अधिक होगी उसको हम लोग क्या बोलते हैं, कार्बन टूल स्टील। तो ये भी प्रश्न आपसे पूछा गया है। तो इसका जो है दूसरा पॉइंट आप ये लिख लीजिए। तीसरा पॉइंट क्या है कि कितनी मोटाई तक की चादरों को स्निप के द्वारा काटा जा सकता है। तीसरा प्रश्न ये है, पूछा गया है कि स्निप के द्वारा हम लोग कितनी मोटाई तक, एक लिमिट है ना भैया कि स्निप के द्वारा उतना ही काट पाएंगे, उसके बाद नहीं काट पाएंगे। उसके बाद होती है सीयर मशीन्स आती है हमारी, उसका उपयोग हम लोग करते हैं अगर उससे मोटी लौह चाहते रहे तो। यहाँ पे आप लिखिए 0.7 mm मोटी लौह चादरों, लौह चादरों तथा 1.5 mm मोटी अलौह चादरों, अलौह चादरों को काटने के लिए, काटने के लिए जो है स्निप का उपयोग किया जाता है। और इससे मोटी अगर हो गई तो हम क्या कर, हमको क्या करना पड़ेगा, हमको करना पड़ेगा एक सीयर मशीन आती है उसका उपयोग हम लोग को करना पड़ेगा। ठीक है, तो ये हो गया। अब देखिए अगला पॉइंट जो आपको याद रखना है वो याद रखना है इसके टाइप से। अगला पॉइंट जो आपको याद रखना है वो कहाँ से याद रखना है, वो याद रखना है इसके टाइप से। तो स्निप देखिए मुख्यतः चार प्रकार की होती है। स्निप कितने प्रकार की होती है मुख्यतः? चार प्रकार की। यहाँ से भी प्रश्न बनता है, क्या बनता है भी मैं आपको बताऊंगा, बस आप देखते जाइए वीडियो और आप एक अपना नोट्स लेके बैठिए, सभी चीज़ें जो मैं बता रहा हूँ उसको बस नोट करते जाइए। आपका काम यही है कि जो मैं बता रहा हूँ उसका नोट्स ज़रूर बनाइए। तो अब देखिए चार तरह की होती है। पहला यही है जो यहाँ पे हमारा फिगर में बना हुआ है, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, स्ट्रेट स्निप। ठीक है, अब स्ट्रेट स्निप का यूज आपसे पूछेगा नहीं क्योंकि ये साधारण एक ऐसी स्निप है जो मुख्यतः किसी भी कार्य के लिए उपयोग की जा सकती है। दूसरा आती है वक्राकार, यहाँ पे दूसरा लिखिए वक्राकार कांति, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे मैं बेसिकली ये सब वर्ड इंग्लिश में ही लिखता हूँ, लेकिन कुछ लोगों का कमेंट आ रहा था कि सर थोड़ा सा हिंदी में भी, मतलब ज़्यादा हिंदी पे फोकस करिए, तो सभी चीज़ें मैं दोनों में लिख रहा हूँ। जो इंग्लिश वाले बच्चे हैं इंग्लिश में पढ़ें, जो हिंदी वाले बच्चे हैं हिंदी में पढ़ें। वक्राकार कांति यानी कि कर्व्ड स्निप, तो इसको बोलते हैं इंग्लिश में। ये देखिए इसकी जो कटिंग एज है कैसी होती है, कुछ ऐसी होती है ये। अब मैं कटिंग एज बना रहा हूँ बस खाली, बाकी तो जो हैंडल वगैरह रहेगा सब यही रहेगा। तो इसकी जो कटिंग देखिए, इसकी जो कटिंग एज है क्या है, एकदम स्ट्रेट है, लेकिन इसकी कटिंग एज कैसी रहती है, इसकी कटिंग एज ऐसी रहती है। तो इसका उपयोग कहाँ पे किया जाता है, वक्र सतहें काटने में, वक्र सतहें काटने में। अब वक्र सतहें काटने का मतलब क्या है कि जैसे अगर कोई सीट है, हमको इसको गोला काट के निकालना है, तो इससे क्या हो जाएगा, हम आसानी से काम कर पाएंगे। तीसरा जो होता है, तीसरे नंबर पे आती है दरारी काती। तीसरे नंबर पे जो स्निप आती है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, दरारी काती, और इसको क्या बोलते हैं, स्लाइटिंग स्निप, स्लाइटिंग या स्लिटिंग जो भी आप कह लीजिए, स्लाइटिंग स्निप। अब देखिए इसका सिंपल बस यही होता है, ठीक है। एक इसका मतलब जो जैसे ये स्ट्रेट स्ट्रेट स्निप बना है ऐसे ही होता है, बस इसमें परिवर्तन कहाँ होता है, तो परिवर्तन का आप देखिए इसके हैंडल हैंडल में परिवर्तन हो जाता है। तो इसका हैंडल मैं मिटा के जो है बना रहा हूँ दूसरा हैंडल, ठीक है। अब देखिए भैया, देखिए अभी मैंने मिटा दिया, फिगर मिटाना नहीं था। जब बहुत बड़ी सीट की आप कटाई करते हैं तो जो स्ट्रेट स्निप है, मान लीजिए ये स्ट्रेट स्निप है, ठीक है, इस तरीके से एक हैंडल इसका ऊपर रहेगा, एक हैंडल नीचे रहेगा। तो हम अगर बहुत बड़ी सीट की कटाई कर रहे हैं तो हम एक हाथ, अगर एक हैंडल इसका नीचे रहेगा तो क्या हम उस स्निप को सीट के नीचे से थोड़ी बहुत, अगर हमारी लंबी सीट है तो हम उसको मोड़ते जाएंगे सीट को और काटते जाएंगे, लेकिन बहुत ही लंबी सीट है और हमको उसको मोड़ना भी नहीं है, तो एक हैंडल हमारा नीचे हो गया, स्ट्रेट स्निप का एक हैंडल नीचे हो गया, एक हैंडल ऊपर हो गया, तो बहुत लंबी जो सीट की कटाई इसके द्वारा नहीं कर सकते हैं। अब देखिए यहाँ पे स्लाइटिंग स्निप में क्या होता है, इसका हैंडल हम कुछ ऐसा बनाते हैं। तो देखिए ब्लेड, ये सीट है पूरी और ब्लेड है, लेकिन हमारा हाथ जो रहेगा वो हमेशा सीट के ऊपर रहेगा। तो कितनी भी लंबी सीट काटनी हो, हमारा हाथ तो ऊपर ही है ना, तो हम आसानी से लंबी सीट को काट लेंगे। यही प्रश्न आपसे पूछता है कि लम, बहुत ही लंबी सीट को काटने के लिए हम किस स्निप का उपयोग करते हैं, किस काती का उपयोग करते हैं। तो आपको ऑप्शन दे देगा वक्राकार, दरारी, वक्राकार काती, और ये शुरू में जो मैं बताया स्ट्रेट स्निप या दरारी काती। तो बहुत ही लंबी सीट को काटने के लिए, बहुत लंबी या लंबी सीट को काटने के लिए किसका उपयोग होता है? दरारी काती या स्लाइडिंग स्निप का उपयोग होता है। यहां से प्रश्न आपसे बनता है। अब देखिए अगला क्या है, अगला कुछ नहीं है, अगला बस है हमारा यूनिवर्सल स्निप। यूनिवर्सल स्निप को हिंदी में बोलते हैं सार्वत्रिक काती, ठीक है, बस आप उसको जान लीजिए, वहां से प्रश्न पूछा नहीं गया है। चौथा क्या है? यूनिवर्सल स्निप, इसको हम लोग क्या बोलते हैं हिंदी में? सार्वत्रिक कांति, ठीक है। अब इसकी जो कटिंग एज है, देखिए कटिंग एज पे ध्यान रखिएगा, क्योंकि अगर आपसे फिगर से भी प्रश्न पूछ लेता है, कभी-कभी चार फिगर आपको ऐसे बना दे के दे देगा और कहेगा उसमें से कटिंग जो है कोई भी प्रश्न पूछ लेगा कि इसमें से कर्व्ड स्निप कौन है, या जो है दरारी काती कौन है, या यूनिवर्सल स्निप कौन है। तो जो मैं कटिंग एज बना रहा हूँ उस पर आप ध्यान दीजिएगा। इसका जो कटिंग एज है वो होता है कुछ ऐसे। बहुत ज़्यादा ध्यान से चीज़ों को समझिएगा, क्योंकि जो भी चीज़ मैं पढ़ाता हूँ वो सेम, मान लीजिए वो प्रश्न नहीं है, बहुत ऐसी कम ही चीज़ें हैं जो मैं आपको पढ़ाता हूँ जहाँ से प्रश्न नहीं बनेगा, ठीक है। और वो भी जो जहाँ से प्रश्न नहीं बनेगा वो ज़रूरी है आपको पढ़ना, क्योंकि बेस आप नहीं पढ़ेंगे तो आगे की चीज़ें कैसे समझेंगे। तो यहाँ से देखिए, अब अगर आप कटिंग एज की बात करें तो देखिए ये हमारी क्या हो गई, दरारी काती हो गई। फिगर से समझिए, ये सॉरी, ये हमारी क्या हो गई, ये हमारी सार्वत्रिक काती हो गई, ये हमारी दरारी काती हो गई। और स्ट्रेट स्निप में क्या कर देंगे, हैंडल को सीधा कर देंगे। जबकि अगर कर्व्ड वाले की बात करें तो कर्व जो स्निप रहेगा उसका कैसा रहेगा कटिंग एज, कुछ ऐसा रहेगा। तो दोनों में आप अंतर देख रहे हैं ना, ठीक है। ये हमारा कर्व्ड स्निप है, ये हमारा कैसा है, ये हमारा दरारी का, ये सॉरी, ये हमारा सार्वत्रिक काती है। तो इस तरीके से फिगर से भी आपसे प्रश्न पूछ सकता है। अब यूनिवर्सल स्निप दरारी काती का अगर यूज की बात, सॉरी यार, दरारी काती ही बार बार आ जा रहा है, ठीक है। अगर यूनिवर्सल स्निप, देखिए हिंदी इंग्लिश में यही मैं कंफ्यूज हो जाता हूँ, ठीक है, तो इसीलिए मैं ज़्यादा से ज़्यादा जो वर्ड मेरे दिमाग में आता है वो इंग्लिश का ही आता है, तो मैं इंग्लिश में पढ़ा देता हूँ। तो यहाँ पे देखिए सार्वत्रिक काती का उपयोग है कहाँ पे किया जाता है, तो सार्वत्रिक काती का जो उपयोग है वो किया जाता है सभी प्रकार की कटिंग करने में, सभी प्रकार की कटिंग करने में, यानी कि यूनिवर्सल मतलब यूनिवर्स, यानी कि जो सभी काम कर दे उसी को हम लोग यूनिवर्सल बोलते हैं। तो कर्व्ड, कर्व्ड सतह भी काट लेगी, स्ट्रेट भी काट लेगी, थोड़ी बहुत अगर लंबी सीट है तो उसको भी काट लेगी। तो इसका उपयोग सभी कामों के लिए किया जा सकता है। तो ये थी हमारी काती। अब देखिए अगला क्या जो हम लोग को पढ़ना है वो क्या पढ़ना है, वो अगला पढ़ना हम लोग को स्टेक के बारे में। स्टेक भी इंपॉर्टेंट है, लेकिन वहाँ यहाँ पे इसको पढ़ाना जो है थोड़ा सा पॉसिबल नहीं है, क्योंकि अगर आप बात करें तो स्टेक के बहुत टाइप होते हैं, यानी कि पंद्रह बीस टाइप होते हैं, ठीक है। तो आप कोई भी बुक उठा लीजिएगा, वहाँ से आप स्टेक को क्या कर लीजिएगा, पढ़ लीजिएगा। स्टेक मतलब मैं समझा देता हूँ कि स्टेक होता क्या है। जो लोग कभी लैब में नहीं गए हैं या सीट मेटल पे काम नहीं किया है, उनके लिए मैं बता दे रहा हूँ कि स्टेक होता क्या है कि जैसे सीट को अगर हमको किसी मोड़ना है, उस पर कोई आकृति बनानी है, तो उसके लिए हम लोग क्या करते हैं, उसको सहारा देने के लिए, यानी कि भाई एनविल पे तो सीट रख के काम करेंगे नहीं, एनविल क्या करने के लिए, पीटने के लिए है, तो सीट को बहुत ज़्यादा अगर पीटेंगे एनविल पे रख के तो सीट पर मार्क बन जाएंगे, तो जो कि हमारा जॉब है वो क्या हो जाएगा, ख़राब हो जाएगा। तो ऐसा कुछ अरेंजमेंट हम लोग करते हैं। जैसे मान लीजिए ये कोई है, जैसे मैं ये बना रहा हूँ हैचेट स्टेक, ठीक है, ये कौन सी स्टेक है, ये है हैचेट स्टेक। ये बनाना, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे यह हैचेट स्टेक, इस तरह का कुछ कई तरह से एक टेबल होती है, आप लोगों ने देखा होगा अगर वर्कशॉप में कभी गए होंगे, एक टेबल होती है, टेबल के चारों तरफ, जैसे हम लोग हम लोग का जो कॉलेज था वहाँ पे क्या था, टेबल के चारों तरफ ऐसे स्टेक लगी होती है। स्टेक कई तरह की होती है। हैचेट स्टेक का उपयोग कहाँ पे किया जाता है, जैसे सीट को अगर किसी तीव्र किनारे पे मोड़ना, यानी कि कुछ इस तरीके का किनारा बनाना है, अगर उस पर कोई पेंदी वाला, जैसे पेंदी वाला बर्तन आप देखा होगा तो ऐसे अगर बनाते हैं, ठीक है, तो ऐसे अगर सीट को मोड़ना है तो इसके लिए कोई इस तरह की टेक होती है, इस तरह की, इस तरह की टेक होगी ऐसे। और हम लोग क्या करेंगे, इस पे ऐसे सीट रखेंगे, समझिए, सीट को सपोर्ट करने के लिए, ये सीट बहुत मोटी बन गई, सीट को रखेंगे और चारों तरफ से इस तरीके से हैमरिंग करके क्या करेंगे, जो भी आकार का स्टेक रहेगा उस तरी उस आकार में हम लोग क्या कर लेंगे, सीट को मोड़ लेंगे। तो यहाँ भी फिगर से प्रश्न बनता है, लेकिन मैं अगर एक एक फिगर बनाने लगूंगा तो वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी। आप किसी भी बुक में दिखा के देखेंगे या गूगल पे सर्च करके देखेंगे टाइप्स ऑफ स्टेक, वहाँ से आप उन चीज़ों को जो है पढ़ लीजिएगा और अपने नोट्स में बना लीजिएगा, ठीक है। तो ये थी इतनी चीज़ें। अब आइए जो हम लोग बढ़ते हैं, जो हमारा महत्वपूर्ण टॉपिक है वो है ज्वाइंट। सीट मेटल ज्वाइंट क्या होते हैं, कैसे बनाए जाते हैं और बनाने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं, ठीक है। तो आइए हम लोग देखते हैं। यहाँ से थोड़ा सा हमारे टेक्निकल प्रश्न बन जाते हैं। तो सीट मेटल ज्वाइंट हेडिंग डाल लीजिए, सीट मेटल ज्वाइंट। तो सबसे पहला प्रश्न यहाँ से यही बन जाता है कि सीट मेटल ज्वाइंट की जो प्रक्रिया है उसको बनाने को हम लोग क्या कहते हैं।
सीट के आप लिखिए, सीट के टुकड़ों को टुकड़ों को आपस में आपस में जोड़ने की प्रक्रिया, जोड़ने की प्रक्रिया सीम कहलाती है। ये प्रश्न है, सीम कहलाती है, ठीक है। और यहां से अगला प्रश्न बनता है कि सीट मेटल, सीट मेटल के किनारों को, सीट मेटल के किनारों को मोड़कर, किनारों को मोड़कर उन्हें कठोर करने की प्रक्रिया, कठोर करने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? हैम कहलाती है, ठीक है। ये दो चीज़ें आपको याद रखनी है। यहाँ से प्रश्न ये बन गया, दो प्रश्न आपके तैयार हो गए कि सीट मेटल के किनारे जोड़ने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? सीम कहते हैं। और सीट मेटल के किनारों को मोड़कर उन्हें कठोर करने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? हैम कहते हैं। अब आइए देखते हैं सीट मेटल ज्वाइंट। जो पहला ज्वाइंट है वो हमारा क्या है? डबल सीम ज्वाइंट, ठीक है। जो पहला ज्वाइंट मैंने बनाया हुआ है कौन सा ज्वाइंट है, अभी मैं दिखाता हूँ कौन सा है। पहला क्या है? डबल सीम ज्वाइंट। ये वाला जो फिगर मैंने बनाया हुआ है, ये वाला, ये हमारा कौन सा ज्वाइंट है? ये है डबल सीम ज्वाइंट। तो पहला प्रश्न तो यहाँ से बन जाता है फिगर से। पहला प्रश्न क्या बन जाता है फिगर से, आपको चार फिगर दे देगा और आपसे पूछेगा कि डबल सीम ज्वाइंट कौन सा है, तो डबल सीम ज्वाइंट हमारा ये वाला है। अब दूसरी बात देखिए, दो सीटों को जोड़ा गया है। देखिए ध्यान से देखिए, एक सीट ऐसी है ये वाली और एक सीट ऐसी है ये वाली, ठीक है। यानी कि एक सीट कैसी है, ये वाली एक सीट है और एक सीट जो है ये वाली है, ठीक है। दोनों सीटों को मोड़ के जो है जोड़ा गया है, तो इसको हम क्या बोलते हैं? डबल सीम ज्वाइंट। अब देखिए ये वाली सीट का एंड है ये वाला और इस वाली सीट का एंड है ये वाला। इसको अगर हम क्या मान लें, डब्लू, इसको हम क्या मानते हैं, डब्लू। तो आपसे पूछता है एक दूरी, कौन सी दूरी? ये वाली दूरी, यहाँ से, यानी कि जहाँ पे इसका ज्वाइंट खत्म होगा ये वाला, और यहाँ पे जहाँ पे इसका ज्वाइंट खत्म होगा ये वाला, इस दूरी को अगर हम मान लें ए, ठीक है, और थिकने, थिकनेस आप जो है सीट वो क्या मान लें टी। तो आपसे इस वैल्यू की पूछता है कि डबल सीम ज्वाइंट में जो ए का मान होगा, समझ रहे हैं आप बात को कि यहाँ से यहाँ तक क्या हो गया, डब्लू हमने मान लिया, और यहाँ से जहाँ पे जोड़ खत्म होता है इसको हमने क्या मान लिया ए। तो आपसे ए की वैल्यू पूछता है कि ए कितना होगा, तो ए की वैल्यू जो हो जाएगी वो हो जाएगी डब्लू प्लस थ्री टी।
यानी कि जो चौड़ाई है W और जो सीट की मोटाई है तो W plus plus three T. भैया एक देखिए आपको याद रखना है कि इसको हम लोग क्यों निकालते हैं, कितना चौड़ा जॉइंट हम लोग बनाएंगे ये तो हमको पता होना चाहिए ना, वो किस पे डिपेंड करेगा, वो मुख्यतः धातु की मोटाई पर डिपेंड करेगा। तो ये प्रश्न आपसे पूछता है कि ए की वैल्यू बताइए। दूसरा जो जॉइंट है वो कौन सा है, दूसरा जॉइंट है जो panned down joint, panned down joint, panned down joint कौन सा है हमारा, ये वाला है। इसमें भी हम लोग यही काम करेंगे, यानी कि देखिए ये सीट यहाँ पे ख़त्म होती है और ये सीट यहाँ पे ख़त्म होती है, इसका जो हम लोग वैल्यू क्या ले लें, डब्लू, ठीक है। तो हम लोग उसे क्या पूछता है, हम लोगों से पूछता है ये वाली वैल्यू यहाँ पे जहाँ पे ज्वाइंट ख़त्म हो रहा है ये और ये, इसको अगर हम क्या मान लें ए, इसको आपसे पूछा कोई भी नाम दे सकता है, ए कह दे, जी कह दे, सी कह दे, आपको बस याद रखना है कि ये वैल्यू होती क्या है और थिकनेस क्या है टी, जो सीट की मोटाई है वो है टी। तो ए इक्वल टू लिखिए, ए इक्वल टू हमारा क्या हो जाएगा two W plus two T, two W plus two T, ये हमारा ए का मान हो जाएगा। ये प्रश्न आपसे रेलवे वगैरह में ज़्यादा पूछता है और साथ ही जो ऑर्डिनेंस फैक्ट्री का एग्जाम होता है उसमें भी ये प्रश्न पूछा गया है। तीसरा जो है वो क्या है, तीसरा है हमारा knocked up joint, knocked, knocked up joint कौन सा है, ये वाला जो फिगर है ये है नॉक्ड अप जॉइंट का। तो सेम यहाँ पे भी यही प्रश्न पूछेगा, यहाँ से यहाँ तक कितना हो गया, ध्यान से देखिए, यहाँ से यहाँ तक हो गया डब्लू, और फिर पूछेगा कि यहाँ जहाँ पे जॉइंट खत्म होगा वो जो दूरी होगी वो कितनी होगी। तो ये यहाँ पे लिखिए कितना हो जाएगा, इसको हम लोग किससे डोनेट करेंगे, ए से डोनेट करेंगे। सॉरी यहाँ पे जो दूरी है ये आप ले लीजिए, यहाँ से, यहाँ से यहाँ तक की दूरी को हम लोग किससे दिखा रहे हैं, हम लोग दिखा रहे हैं ए से। और थिकनेस क्या है, अ, सीट की, वो टी है। तो आपसे क्या पूछता है, ए की वैल्यू पूछता है। तो ए की वैल्यू आप यहाँ पे लिख लीजिए, नॉक्ड अप ज्वाइंट में क्या होगा, two W plus three T, ठीक है। बहुत ही ज़्यादा पू-, प्रश्न पूछे जाते हैं कि नॉक्ड अप ज्वाइंट में ए की वैल्यू क्या होगी, तो two W plus three T, panned down joint में A equal to two W plus two T, और डबल सीम ज्वाइंट में A equal to W plus three T, ठीक है। ये हो गया। अब अगला जो है लिखिए चौथा लास्ट जो ज्वाइंट है, लास्ट जो ज्वाइंट है वो क्या है, वो है हमारा डबल ग्रूव्ड सीम ज्वाइंट, ठीक है। इसके बाद जब हम लोग ये ज्वाइंट पढ़ लेंगे तो इसके बाद हम लोग लिखेंगे कुछ महत्वपूर्ण नोट्स, ठीक है।
तो चौथा ज्वाइंट लिखिए, डबल ग्रूव सीम ज्वाइंट। यहाँ पे भी सेम को आपको क्या काम करना है, यहाँ पे आपको दो डब्लू मिलेंगे। कौन कौन से, एक देखिए हमारा ये सीट यहाँ पे ख़त्म हो रही तो यहाँ पे, और एक सीट ये ख़त्म हो रही तो यहाँ पे, ये डब्लू हमको मिल गया। ये वाली सीट देखिए यहाँ पे ख़त्म हो रही है और ये वाली सीट यहाँ पे ख़त्म हो रही है, तो ये हमको डब्लू मिल गया। ठीक है, अब आपसे पूछेगा ए का मान, ए हमारा क्या है, आप यहाँ से क्या कर लें, टोटल वैल्यू यहाँ से यहाँ तक की ले लें, तो ये हमारा क्या हो जाएगा, ये हमारा ए का मान हो जाएगा। यही ए का मान आपसे पूछता है, तो आप लिखिए ए इक्वल टू कितना हो जाएगा, four W plus four T. ठीक है, तो ये हमारा क्या हो गया, ये हमारा हो गया डबल ग्रूव सीम ज्वाइंट। इसी के साथ हमारा ये बेसिक वाला जो टॉपिक है ख़त्म होता है। लेकिन अभी आप लिखिए कुछ महत्वपूर्ण नोट्स जो हमारे क्या है, प्रीवियस एग्जाम्स में पूछे गए प्रश्न ही हैं। ठीक है, तो आप यहाँ पे हेडिंग डाल लीजिए कुछ महत्वपूर्ण बिंदु, और उसके बाद एक दो तीन चार ऐसे करके लिखते जाइए। ठीक है, कुछ महत्वपूर्ण बिंदु, इसमें पहला लिखिए, बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण ये बिंदु है। पहला लिखिए, किस धातु चादर का उपयोग, ये प्रश्न ही आपसे पूछा गया है, किस धातु चादर का उपयोग, किस धातु चादर का उपयोग डेयरी उद्योग, खाद्य उद्योग, थोड़ा मैं जल्दी जल्दी लिख रहा हूँ, बोलता जा रहा हूँ, डेयरी उद्योग, खाद्य उद्योग, रासायनिक संयंत्रों, रासायनिक संयंत्रों तथा रसोई का सामान बनाने में किया जाता है। तो कौन सा है, स्टेनलेस स्टील। इसको मैंने लिखाया इसलिए क्योंकि यहाँ पे क्या होता है, कंफ्यूजन हो जाता है। आपको ऑप्शन में दिया रहता है G I sheet, galvanised iron sheet, तो आपका दिमाग जो सबसे पहले जाता है वो गैल्वेनाइज्ड आयरन पे ही जाता है। तो वहाँ पे आपको, क्योंकि देखिए कई चीज़ों को सम्मिलित कर दिया ना, डेयरी उद्योग, खाद्य उद्योग, रासायनिक संयंत्रों तथा रसोई का सामान। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, यहाँ पे सही ऑप्शन हो जाएगा स्टेनलेस स्टील। इसीलिए मैंने लिखाया, नहीं लिखा था तो आप क्या करते, स्टेनलेस स्टील दिया रहता, गैल्वेनाइज्ड आयरन, तो आप क्या करते, आप सबसे पहले जीआई सीट को ही टिक करके चले आते हैं। दूसरा क्या हो गया, दूसरा लिखिए, सीट मेटल में, सीट मेटल में ग्रूव बनाने के लिए, ग्रूव बनाने के लिए यानी कि खांचे बनाने के लिए किस हैमर का उपयोग किया जाता है, किस हैमर का प्रयोग किया जाता है। तो ये हमारा क्या होता है, cross pin hammer, cross pin hammer, ये प्रश्न पूछा गया है। तीसरा जो पॉइंट लिखिए वो क्या है, धातु चादर कार्य में, धातु चादर कार्य में कटिंग फोर्स, कटिंग फोर्स घटाया जाता है, घटाया जाता है कैसे? आपको चार ऑप्शन दिया रहेगा, तो सही ऑप्शन क्या है, औजार को, मैंने अभी आपको शुरू में बताया, औजार को कर्तन कोण प्रदान करके, औजार को क्या प्रदान करके, औजार को कर्तन कोण प्रदान करके। ठीक है, इस तरीके से आप नोट लिखते जाइए, क्योंकि ये सभी क्या हैं, ये सभी हमारे प्रीवियस एग्जाम में पूछे गए प्रश्न ही हैं। चौथा लिखिए, सीट मेटल कार्य में, सीट मेटल कार्य में किस हैमर का उपयोग किया जाता है, किस हैमर का उपयोग किया जाता है। ठीक है, ये प्रश्न आपसे पूछता है, तो इसमें आपको क्या बताना है, straight pin hammer. Sheet metal में अगर आप बात करें कि किस हैमर का उपयोग किया जाता है, तो किस हैमर का उपयोग किया जाता है, स्ट्रेट पिन हैमर। और इसका जो दूसरा सिरा होता है ये कुछ इस तरीके का होता है, यानी कि गोलाकार नहीं होता है, कुछ इस तरीके का, यानी कि वर्गाकार होता है। ठीक है, तो इसका उपयोग जो है हम लोग सीट को पीटने के लिए भी कर सकते हैं, और जो स्ट्रेट पिन रहेगी उसका उपयोग दूसरी साइड में भी कर सकते हैं। तो ये प्रश्न आपसे पूछा गया है, किस हैमर का उपयोग करते हैं सीट मेटल कार्य में, तो स्ट्रेट पिन हैमर का उपयोग करते हैं। अगला लिखिए, पांचवा लिखिए, खोखले पैनल, खोखले पैनल बनाते समय, खोखले पैनल बनाते समय किस मैलेट का उपयोग करते हैं? खोखले पैनल बनाते समय किस मैलेट का उपयोग करते हैं? तो ये होता है बॉसिंग मैलेट, बॉसिंग मैलेट। ये प्रश्न भी पूछा गया है। खोखले पैनल अगर हमको बनाने हैं तो किस मैलेट का उपयोग करेंगे? बॉसिंग मैलेट का उपयोग करेंगे। अब अगला प्रश्न इसी से बनता है कि सीट को फैलाने के लिए, यहाँ पे लिखिए, दिख रहा है आपको, यहाँ पे आपको दिख रहा है सीट को फैलाने के लिए। अगला यहाँ पे छठवां पॉइंट लिख लीजिए, सीट को फैलाने के लिए किस मैलेट का उपयोग करते हैं, ये भी प्रश्न पूछा गया। तो इसके लिए भी हम लोग बॉसिंग मैलेट का उपयोग करते हैं। ठीक है, ये जो है आपको अगला पॉइंट नोट कर लेना है। और लास्ट पॉइंट लिखिए, ये तो सभी को पता ही होगा क्योंकि मैंने मार्किंग टूल में इसको पढ़ाया था कि सीट मेटल पर बड़े वृत्त खींचने के लिए, यहाँ पर सतवां लिख लीजिए, सीट मेटल पर बड़े वृत्त खींचने के लिए किसका उपयोग किया जाता है? ट्रैमल का उपयोग किया जाता है। ये ट्रैमल जो है पूरा स्पेसिफिकेशन मैंने मार्किंग टूल में आपको पढ़ाया हुआ है, तो ये नोट आप लिख लीजिए। और कोई नोट्स मेरे ख्याल से बचा है नहीं, ठीक है, इतने ही प्रश्न जो है आपसे पूछे जाते हैं। ठीक है, तो ये आप नोट, अ, जो है इम्पोर्टेंट लगा के लिख लीजिएगा। अब जो नेक्स्ट लेक्चर रहेगा उसमें हम लोग क्या पढ़ेंगे, उसमें हम लोग जो हमारा सीट मेटल का दो पार्ट बचे हुए हैं, जैसे कि सोल्डरिंग एंड ब्रेजिंग और रिवेटिंग। तो नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग कोई भी टॉपिक पढ़ लेंगे, चाहे रिवेटिंग पढ़ लेंगे, चाहे सोल्डरिंग एंड ब्रेजिंग पढ़ लेंगे। तो इस तरीके से दो लेक्चर में हमारा जो ये है ये सीट मेटल का टॉपिक खत्म हो जाएगा। और रिवेटिंग और सोल्डरिंग एंड ब्रेजिंग ये भी एक महत्वपूर्ण टॉपिक है, तो वीडियो देखना मत भूलिएगा। लास्ट में यही कहूँगा कि अगर वीडियो पसंद आया, थोड़ा सिंपल टॉपिक था क्योंकि, अ, मुझे लगा, मुझे पता है कि आप लोग को बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं लगा होगा, लेकिन देखिए मेरा काम है बेसिक चीज़ें पढ़ाना, सभी चीज़ें पढ़ाना। ऐसा नहीं है कि ये चीज़ मैं नहीं पढ़ाऊँगा, सिंपल है। तो हो सकता है कि सिंपल आपको लग रही हो, किसी को हो सकता है हार्ड हो, किसी को ये चीज़ ना पता हो, तो सभी चीज़ें मैं पढ़ाऊँगा। तो वीडियो पसंद आओ तो लाइक कर दीजिए और शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ, और बता दीजिए उनको। अगर आपके सच्चे दोस्त हैं तभी आप बताएंगे, क्योंकि अगर सच्चे दोस्त नहीं है तो आप सोचेंगे कि शेयर ही ना करें, इसके पास वीडियो ही ना जाए, ये पढ़ ही ना पाए। तो सच्चे दोस्तों के साथ अपने साथ शेयर कर दीजिएगा कि भाई fitter theory का फुल course चल रहा है, तो चैनल को Subscribe जरूर कर लें और जुड़ जाएं चैनल के साथ, ताकि उनकी भी कॉम्पिटिटिव, किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी करो तो उनकी अच्छी सी तैयारी हो सके। तो हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक बने रहिए हमारे साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।